अगर आप तेरह लाख रुपए के प्राइस में कोई ऐसी सेवन सीटर कार देख रहे हैं जिसके लुक्स बढ़िया रहने चाहिए, कंपनी फिटेड आपको सभी बेसिक फीचर्स मिल जाए, आपको आफ्टर मार्केट काम कराने की बिल्कुल जरूरत ना पड़े। और इसी के साथ कोई देखकर ये ना कह दे कि टैक्सी है। अगर आपको भी ये डर है तो फिर आप किया कैरेंस के सेकंड बेस वेरिएंट को देख सकते हैं, जो कि प्रेस्टीज वेरिएंट रहने वाला है। फीचर्स आपको बढ़िया मिल जाएंगे और इसी के साथ मेन बात तो उस कार के लुक्स है, पूरा फ्यूचरिस्टिक डिजाइन लगता है इस गाड़ी का। और एक्सीलरेटर के साथ साथ इस कार का इंटीरियर भी काफी प्रीमियम रहने वाला और प्रीमियम फीचर्स रहेंगे। टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम हो गया, डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर और इसके अलावा काफी बढ़िया फीचर्स आपको इस कार में मिल जाते हैं। Eleven lakh seventy four thousand rupees के एक्स शोरूम प्राइस पर आपको एक कार मिल जाती है। इस कार का एक बेस मॉडल भी आता है, लेकिन उसमें काफी फीचर्स की कमी रहती है। One lakh fifty thousand rupees expensive वाला वेरिएंट बेस मॉडल से, जिसमें आपको टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाएगा, रिमोट सेंटर लॉकिंग मिल जाएगी, इंडिकेटर ओ आर वी एम पर हो गया। अगर आप आफ्टर मार्केट भी फीचर्स करवाएंगे तो आपका काफी पैसे खर्च होने वाले हैं, इसलिए बेस्ट यही रहेगा कंपनी फिटेड ले लें। वारंटी का भी कोई इशू नहीं आएगा, ना वायर कट होगी। और इसीलिए इस कार का जो सबसे ज्यादा सेल होने वाला है, सबसे ज्यादा वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है, वो प्रेस्टीज वेरिएंट ही रहने वाला है, सेकंड बेस मॉडल, क्योंकि प्राइस ही काफी इंटरेस्टिंग है इस गाड़ी का। और ये तो बात होगी फीचर्स और लुक्स के मामले में, आपको इसमें लेंथ भी ज्यादा मिल जाती है, जिस वजह से अगर आप लास्ट रो में भी बैठेंगे ना तो आपको अच्छा लेग रूम मिलने वाला है। और एम जो आती है ना इस प्राइस सेगमेंट में, उसमें आपको लास्ट रो में स्पेस अच्छा नहीं मिलता है, इसलिए सेवन सीटर तो भाई यूज होती नहीं है। पर अगर आप कैरेंस लेंगे तो आप सेवन सीटर इसको यूज करने वाले हैं, अच्छा कंफर्ट रहेगा इस गाड़ी में, किसी को भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली अगर आप लॉन्ग रूट पर भी जाएंगे तो। तो चलिए फिर एक करके हम सभी फीचर्स को देख लेते हैं किस तरह के फीचर्स आपको इस कार के प्रेस्टीज वेरिएंट पे ऑफर करे आते हैं। तो इस टाइम मैं खड़ा हूँ एवीएस किया रूट की उत्तराखंड में। अगर कोई सी भी किया की कार चाहिए तो आप इनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। जो कॉन्टैक्ट की डिटेल्स आपकी स्क्रीन पर शो रही होंगी।
और ये रही फ्रंट प्रोफाइल इस कार की। फ्रंट में आपको एलईडी डीआरएस तो नहीं मिलती है, पर लेकिन देखने में काफी बढ़िया लगती है इस कार की front profile. Piano black finish मिल जाती है आपको ग्रिल में, जिस वजह से देखने में फ्यूचरिस्टिक डिजाइन लगता है इस कार का। यहाँ पर आपको किया का लोगो मिल जाएगा और यहाँ पर आपको हेलोजन हेडलैम्प्स मिल जाते हैं और इंडिकेटर हो गया यहाँ पर बल्ब। और यहाँ पर जैसा हम लोग को दिखाई दिया पूरी ग्रिल बंद रहने वाली है, जिस वजह से देखने में फ्यूचरिस्टिक डिजाइन लगता है इस कार का। और नीचे साइड होगी सिल्वर स्किड प्लेट, काफ़ी बढ़िया लगती है फ्रंट से देखने में। और ये रही ओवरऑल इस कार की फ्रंट प्रोफाइल और ये रही साइड प्रोफाइल इस कार की, जिसे आप देख सकते हैं। व्हील कवर तो आपको इसके बेस वेरिएंट से ही ऑफर करे जाते हैं और इनसे ऊपर साइड आपको क्लैडिंग भी मिल जाती है। 15 इंच के आपको उसमें स्टील व्हील्स मिल जाएंगे विद व्हील कवर्स, बने 95 बाई 65 और 15 की प्रोफाइल रहेगी। और ये रहा इस कार का ओवरऑल जो कि आपको बॉडी कलर का मिल जाएगा। इंडिकेटर आपको इस कार के ओवरऑल में मिल जाता है। अगर आप इसका बेस वेरिएंट लेंगे तो इंडिकेटर आपको फेंडर पे मिलता है, पर लेकिन सेकंड बेस वेरिएंट रहने वाला तो फिर आपको इंडिकेटर इसके ओवरऑल पर दिया जाएगा। ए पिलर हो गया पियानो ब्लैक फिनिश का, ऊपर साइड आपको रूफ रेज दी जाएंगी और डोर हैंडल्स हो गए बॉडी कलर के, बी पिलर हो गया ब्लैक कलर का। और ये रहा इंटीरियर कार का जो कि डुअल कलर में रहने वाला है, जो कि देखने में काफी प्रीमियम लगता है इंटीरियर कार का। और उतने फीचर्स आपको प्रीमियम मिलेंगे इस कार के इंटीरियर में। और क्या क्या फीचर्स रहेंगे इस कार के इंटीरियर में सब कुछ वीडियो हम देखने वाले हैं। और फ्यूल लिड हो गया इसके को ड्राइवर साइड, फिर ये कंबाइंड लुक बैक और साइड प्रोफ़ाइल की, जिसे आप देख सकते हैं। काफ़ी बढ़िया लगती है बैक से देखने में। इस टेल लाइट की वजह से फंक्शनिंग में तो नहीं रहती है टेल लाइट। अगर आप इसके अपर मॉडल्स में जाएंगे तो आपको उसमें एलईडी टेल लाइट भी मिल जाएगी। ऊपर की साइड हो गया shark fin antenna, rear spoiler, high mount stop lamp, rear wiper defogger bolster जैसे फीचर्स इसके सेकंड बेस वेरिएंट में नहीं दिए गए हैं। और ये इसकी टेल लाइट जिसमें आपको हेलोजन बल्ब मिल जाएगा। इंडिकेटर बैकलाइट में भी किया का हो गया यहाँ पर लोगो। कारेंस की बैजिंग हो गई, कौन सा वेरिएंट है उसकी बैजिंग आपको यहाँ पर नहीं मिलेगी। नीचे साइड आपको सिल्वर स्किड प्लेट मिल जाती है, यहाँ पर पियानो ब्लैक फिनिश रहेगी। चार पार्किंग सेंसर्स रहेंगे बैक में और रिवर्स पार्किंग कैमरा हो गया यहाँ पर। अब चलिए फिर मैं आपको इस कार का बूट दिखाता हूँ, फिर कितना स्पेस आपको इस कार के बूट में दिया जाता है। और ये रहा इस कार का बूट, जैसे आप देखते हैं जो रेयर सीट है वो पूरी डाउन है, सेकंड रो भी डाउन है। फिर आप देख सकते हैं कितना बढ़िया बूट स्पेस आपको इस कार में मिल जाता है। और यहाँ पर आपको वाटर बोतल के स्पेस भी मिल जाता है अगर आप रियर सीट को यूज़ करते हैं। लगेज लैंप हो गया और यहाँ पर आपको टूल किट मिल जाएगी। जो स्पेयर व्हील है इस कार का वो आपको नीचे की साइड मिलेगा इस कार में।
तो वैसे हमने को तरह का इस कार का एक्सटीरियर लुक। अगर आप एक्सटीरियर से भी देखते हो तो काफ़ी बढ़िया फीचर्स आपको इसके प्रेस्टीज वेरिएंट में दिए जाएंगे। अगर आप बेसिक फीचर चाहते हैं तो आपको आफ्टर मार्केट वर्क कराने की कोई भी जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर मैं इस कार को कंपेयर करता हूँ इसके लोअर वेरिएंट से, यानी कि बेस वेरिएंट से, तो इस कार में आपको ऑटो हेडलैम्प्स मिल जाएंगे, follow me home headlamp, roof rail, shark fin antenna और रियर पार्किंग कैमरा। कुछ ऐसे फीचर्स आपको उसमें दिए जाएंगे जो कि आपको उसके बेस वेरिएंट में नहीं मिलते हैं। तो ये कार काफी वैल्यू फॉर मनी है अगर आप फीचर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हो। जितने प्राइस में आपको मिल रही है eleven lakh sixty five thousand rupees के एक शोरूम प्राइस पर, और ऑन रोड प्राइस तो मैंने आपको इस कार का बता ही दिया। अगर आपको आपकी सिटी में जाना है इस कार का ऑन रोड प्राइस तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं आपकी सिटी का नाम, मैं आपको ऑन रोड प्राइस बता दूंगा। और इस कार में आपको smart stream G one point five engine मिल जाएगा फिफ्टीन हंड्रेड सीसी का, जो कि प्रोड्यूस करता है वन थर्टीन बी एच पी की पावर, one forty four N M का टॉर्क।
चलिए फिर मैं आपको इस कार का इंटीरियर दिखाता हूँ, फिर क्या क्या ऑफर करा जाएगा आपको इस कार के इंटीरियर में। जैसे आप कुछ तरह का रहने वाला इंटीरियर इस कार का हमको बता ही दिया, डुअल कलर में है, देखने में प्रीमियम है इंटीरियर इस कार का। और ये driver side seat, driver seat adjustment का हो गया फीचर और रिक्लाइन करने का। और ये ड्राइवर साइड डोर, ये भी आपको डुअल कलर में मिल जाता है। यहाँ पर आपको सिल्वर फिनिश मिल जाएगी, डोर ओपनर भी सिल्वर फिनिश का। चार power window controls, lock unlock के लिए इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल वो इसके कंट्रोल्स मिल जाते हैं। स्पीकर हो गया, और यहाँ पर आपको सॉफ्ट टच नहीं मिलेगा। वाटर बॉटल के स्पेस, डॉक्यूमेंट स्पेस, अम्ब्रेला होल्डर। वो बाहर से देखने में कुछ तरह का लगता है इंटीरियर इस कार का। और ये इस कार का बैक डोर, दो अपना सिल्वर कलर का पावर विंडो हो गई, वाटर बॉटल के स्पेस, डॉक्यूमेंट स्पेस, स्पीकर। अगर आप रेयर सीट में जाना चाहते हो आप रेयर सीट को टपल करके रेयर सीट में इजीली चले जाएंगे। यहाँ पर आपको स्लाइडिंग का भी ऑप्शन दिया जाता है।
तो कुछ तरह का रहने वाला इंटीरियर इस कार का देखने में काफी प्रीमियम लगता है। और एक एक हम सभी फीचर्स को देखने वाले हैं, क्या क्या ऑफर करे जाने वाले हैं आपको इस कार के इंटीरियर में। सबसे पहले स्टार्ट करता हूँ मैं इस कार के स्टीयरिंग व्हील से ही। तो स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स मिल जाएंगे आपको उसमें, जो कि देखने में काफ़ी बढ़िया लगते हैं। सिल्वर फिनिश हो गई, साइड में क्रोम हो गया, बस आपको उसमें लेदर स्टीयरिंग व्हील नहीं मिलता है। लेकिन फिर भी अगर आप इस कार के स्टीयरिंग व्हील को देखते हैं तो बिल्कुल ही प्रीमियम सा लगता है। और उसी के साथ इस कार का जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो आपको फुल्ली डिजिटल मिल जाएगा। आरपीएम स्पीडोमीटर हो गया यहाँ पर, और ये रहा आरपीएम मीटर। बीच में आपको उसकी इन्फॉर्मेशन दिखती है कितना चले कार का माइलेज दे रही है। कुछ होगी इसमें अलर्ट लाइट्स, यहाँ पर हो गया फ्यूल के लिए, और ये रहा टेम्परेचर के लिए, और ये रहा ड्राइवर साइड एसी वेंट। यहाँ पर आपको कॉइन रखने का स्पेस मिल जाता है। आइडल स्टार्ट स्टॉप बटन हो गया, ट्रैक्शन ऑफ का बटन, ऑटो हेडलैम्प्स मिल जाएंगे आपको इस कार में, और ऑटो वाइपर्स। और ये रहा इस कार का सेंटर कंसोल। एट इंच का आपको इसमें टच स्क्रीन एंटरटेनमेंट सिस्टम मिल जाएगा। सेवन इंच का आपको इसमें टच स्क्रीन एंटरटेनमेंट सिस्टम मिल जाएगा। यहाँ पर आपको पियानो ब्लैक फिनिश मिल जाती है, इस पर लैमिनेशन लगी हुई है इस टाइम पे। हज़ार लाइट का हो गया यहाँ पर बटन, मैनुअली एसी होगी, उस तरह कंट्रोल्स रहेंगे यहाँ पर। और यहाँ पर हो गया पार्किंग सेंसर के ऑन ऑफ के लिए, यूएसबी पोर्ट, ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट हो गया, type C port, hill hold control हो गया, थोड़ा सा स्पेस है। और सिक्स गियर मैनुअल ट्रांसमिशन में रहने वाली है कार। कुछ तरह का आपको उसमें नोब मिल जाता है। साइड में पियानो ब्लैक फिनिश और ग्रे फिनिश दी जाएगी। यहाँ पर हो गया कप होल्डर्स, हैंड ब्रेक, और आर्म रेस्ट विद स्टोरेज, मेरा driver side sun visor, vanity mirror आपको यहाँ पर नहीं मिलेगा, सिर्फ टिकट होल्डर मिल जाता है। सन ग्लास होल्डर हो गया, और कैबिन लैंप रहेगा जो कि हेलोजन में है। और ये driver side sun visor, vanity mirror, grab handle, उस तरह की रहेंगी इस कार की फ्रंट सीट्स, जिनमें आपको मिल जाएंगे एडजस्टेबल हेडरेस्ट, फैब्रिक सीट्स रहने वाली हैं जिन पर उस तरह का डिजाइन बना हुआ है। और ये रहा इस कार का ग्लव बॉक्स, काफी बढ़िया साइज है ग्लव बॉक्स का। यहाँ पर आपको सिल्वर फिनिश मिल जाती है, डुअल कलर में डैशबोर्ड इस कार का, जिस वजह से प्रीमियम लगता है इंटीरियर। और ये रहा ड्राइवर साइड डोर, यहाँ पर भी आपको सिल्वर फिनिश मिल जाएगी। ग्रैब हैंडल हो गया, power window control, speaker, battery space है, डॉक्यूमेंट स्पेस, अम्ब्रेला होल्डर। तो ओवरऑल कुछ तरह का लगता है। फ्रंट सीट पर बैठकर आपको यहाँ पर जो भी फीचर्स मिल जाते हैं वो तो आपको दिखाई दिए हैं। अब मैं लेके चलता हूँ इस कार की रेयर सीट पर, अब हमारे को कितना स्पेस मिल जाएगा। ड्राइवर सीट को अपनी हाइट के हिसाब से एडजस्ट कर देता हूँ, जिससे आपको पता चल जाएगा मिडिल सीट पे कितना स्पेस है।
तो मेरे को लेग रूम रहेगा इस कार में। और रियर सीट पर बैठे उस तरह का लगता है डैशबोर्ड इस कार का। फ्रंट में कैबिन लैंप और यहाँ पर भी आपको कैबिन लैंप मिल जाएंगे, जिस वजह से कैबिन में ब्राइटनेस बढ़िया रहेगी। यहाँ पर हो गया एसी वेंट्स, ग्रैब हैंडल हो गया यहाँ पर। सिक्सटी रेशियो फोर्टी में आप रियर सीट को स्प्लिट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाएंगे। एसी वेंट्स की स्पीड को आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं जो यहाँ पर है। ग्रैब हैंडल हो गया,
कर्टन्स हो गए यहाँ पर, ये रहा बैक डोर। और अब लास्ट रो में जाना चाहते हैं तो इसीलिए अभी सीट को फोल्ड करके लास्ट रो पे चले जाएंगे। अगर आपकी हाइट सिक्स फीट तक भी है तो आपको रेस में बैठने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। टाइप सी चार्जिंग सॉकेट मिल जाएगा, बट स्पेस है, स्पेस मिल जाएगा आपको यहाँ पर। कितने साइज का हो गया ग्लास। इस इवेंट्स आपको रियर सीट के लिए मिल जाएंगे, कैबिन लैंप भी।
तो वैसे आपने देखा सर का इस कार का वॉक राउंड, जो भी फीचर्स आपको इस कार के इंटीरियर एक्सटीरियर मिल जाते हैं वो आपको सभी दिखा दिए हैं। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आपको बेसिक फीचर्स अपनी कार में चाहिए तो आपको इससे बेस्ट ऑप्शन कोई नहीं है मार्केट में। अगर आप सेवन सीटर कार चाहते हैं, रियर सीट पे आपको बढ़िया स्पेस चाहिए, प्रीमियमनेस और फ्यूचरिस्टिक डिज़ाइन चाहिए, KIA CARENS आपके लिए बेस्ट ऑप्शन बन सकती है। और ये नहीं कि बेसिक फीचर्स ही मिलते हैं आपको उसमें, एट इंच का आपको उसमें टच स्क्रीन एंड्रॉइड सिस्टम मिल जाएगा, सिक्स स्पीकर्स मिल जाएंगे और जो एंड्रॉइड सिस्टम रहेगा वो वायरलेस एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कारप्ले के साथ रहेगा, स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स मिल जाएंगे। और ऐसे बेसिक फीचर्स तो हो ही गए, जैसे रिमोट सेंटर लॉकिंग हो गई, power mirrors, auto headlamps, roof rails, rear parking camera with rear view monitoring, digital instrument cluster, ऐसे फीचर तो आपको उसमें मिल ही जाएंगे।
तो चलिए स्टार्ट करता हूँ मैं, तो चलिए स्टार्ट करता हूँ मैं इसका।
और जो प्राइस डिफरेंस रहने वाला है इसके बेस वेरिएंट से वो one lakh twenty five thousand rupees का है सिर्फ। और इतने प्राइस में आपको फिर इतने बढ़िया फीचर्स दिए जाते हैं। अगर आपको इस कार में और फीचर्स चाहिए तो आप इसके प्रेस्टीज प्लस वेरिएंट के साथ जा सकते हैं, जो कि इससे एक अपर वेरिएंट है। उस वेरिएंट के लिए आपको one lakh fifty five thousand rupees extra देने होंगे। फिर आपको इतने प्राइस में rear defogger, rear wiper washer, LED D R S, LED tail light, sixteen inch के alloy wheels, auto climate control AC, engine start stop button, cruise control, push start stop button, power folding mirrors, rear window curtain जैसे फीचर्स मिल जाएंगे। अगर आपको ये वाले फीचर्स अपनी कार में चाहिए तो आप प्रेस्टीज वेरिएंट के साइड जा सकते हैं। लेकिन अगर आपको बेसिक फीचर्स ही चाहिए, आपको आफ्टर मार्केट वर्क करने की फिर कोई जरूरत ना पड़े, तो आपके लिए बेस्ट यही रहेगा कि आपके सिर्फ प्रेस्टीज वेरिएंट के साथ ही जाइए। अपने हिसाब से देख सकते हैं कौन सा वेरिएंट आपके लिए बेस्ट है। अगर आप कोई से वेरिएंट की वीडियो देखना है तो आप मेरे चैनल को विजिट कर सकते हैं। फ्यूचर में ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो पर देखने के लिए आपका धन्यवाद।
तो चलिए स्टार्ट करता हूँ मैं, तो चलिए स्टार्ट करता हूँ मैं इसका, मैं इसका।